शासन की निर्दीश पर जनपद में एक अप्रेल से 45 वर्ष के उपर के लोगों का टीका करन शुरू हुआ जिसके तहट जिला अस्पताल सहित 145 केंद्रों पर 45 साल के उपर वेक्तियों के कोवीड टीका करन किया गया जिसके संबंद में सिमो जॉक्टर सुधाकर पांजे ने पता है कि गुरुवार से जनपद में 45 साल से उपर के वेक्तियों का टीका करन शुरू किया गया है CMO ने कहा कि इस से पहले ऐसे वेक्तियों का टीका करन किया जा रहा था जो किसी वीमारी से गरशित थे तथा गुरुवार से 45 साल से उपर के सभी वेक्तियों का टीका करन शुरू किया गया है CMO ने कहा कि 45 साल के उम्र के 8 लाख लोगों का टीका करन किया जाना है उन्होंने कहा कि हर सब्ता 7,000 लोगों के टीका करन का लक्ष रखा गया है उन्होंने कहा कि जनपद में कुल 145 के इंदरों पर टीका करन किया जा रहा है जिसमें 115 सरकारी हॉस्पिटल हैं जिसमें निसुर्ग कोवीड का टिका करन किया जा रहा है तथा 30 प्राइवेट हॉस्पिटल हैं जो की 250 रुपे प्रती व्यक्ति से लेकर टिका करन कर रहे हैं इस संबन में गुरकपूर निउस से बात करते हुए चिका करन कराने वाले नागरिको तथा स्यमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा बॉक्ति में करना नागरिक नागरिको प्राइवेट हैं मेरा नाम सोक कुमा स्रिवास्तो है हम लोग पतनी दोनों लोग लगवा लिये आज बहुत अच्छा लग रहा है यह कि सब लोग को आगर के लगवा लेना चाहिए बंदना सिर्वास्तो अच्छा लग रहा है कोई समस्या कोई समस्या रही है आज से जो है पैताली साल के ऊपर लोगों का टिका करने शुरू हो गया है पैताली साल के ऊपर वोगों का टिका करने शुरू हो गया है हमें जो है इस ग्रुप पे 8 लाक लोगों का टिका करना है और हमें 2020 का ह歌 रख़ा गया है तो हमारे तीन, आज हमारे पैतालिस के एक सो पैतालिस के इंद्रों पर टिका करन चल ला है, जिसमें कि एक सो पंद्रा हमारे सरकारी हास्पिटल है, जिसमें निसुल्ख टिका करन हो रहा है, और 35 हमारे प्राइबेट हास्पिटल से ले गए हैं, टिका ले गए हैं, जो कि 250 प्रतिवेक्त के हिसाब से ठीका करने करेंगे